अलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरे यूटुब चैनल आरवे स्पोर्टिंग है तो दोस्तों एक बार फिर से आपके सामने मैं ले कराया हूँ एक रोमान चक मेच एक अभिहास मेच था और अभिहास मेच जिसमें की दोनों ही यानि कुछाई परखन के दो सत टीमों का भिलंथ हुआ था सुड़ा जिपसी वर्सेज पोड़ाडी एफसी जिसमें की मेच का सेकेंड है और अगर आप लोग फस्ट आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिपिशन बोक्स में देदूंगा वहां जाकि आप देख सकते हैं और दोस् चैनल पर दिखाया जाता है जितने भी लोकल मैच होते हैं जो लोकल मेच होते हैं उन सभी मेचरों का परसाराम यूट्यूब चैनल पर किया जाता है ऐसलिए आप सबयों से मेरा नमर निमय kiya हैं और सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को भी दबा दे ALL recycle आपको सबसे प करने में नाकाम याब्र ओर पुना वोल एक पर फिर सफ पाइस्सी के पास और आपने साथी को ढूंडते हो यहाँ पर साथी की लाड़ी को लेकिन साथी की लेको ढून नहीं पहे बॉल पोल को लेने आ अगे आये हैं महंतर जो कि एक अच्छे खासे स्ट्राइकर के रूफ में जाना जाते हैं कुछ आई पर सिट मैं पर कि ओ ए जैंप बोल एक बार फिर से पोड़ाडी FC के कबजे में लेकिन आउटलाइन के पार और बोल चली गई है सुरज FC के राजू ने थरो किया दिगंबर के लिए दिगंबर ने सूरज को दिया सूरज ने दूरी से सोट लिना चाहा लेकिन गोल कीपर के लिए कोई चैलेंज नहीं आसान कि आप देख सकते हैं जो माउंटन भीव है इस मैदान का मैदान एकदम बहुत ही अच्छा काफी सुन्दर सा माहोल रहता है इस ग्राउड में क्योंकि जो हर्याली है आप देख सकते हैं बेक्ग्राउड में जो है माउंटन भीव काफी अच्छा एकदम पहाडों के बीच गिरा हुआ ये मैदान काफी अच्छा ये बोल फिलहाल दिगंबर के पास बोल को लेकर ड्रिबलिंग करते हुए साथी एक दो खिलडी को चाकाने का प्रयास लेकिन बोल आउट आप कंट्रोल हो चुगी है और लाइन को क्रोस कर चुगी है बोल फिलहाल पोड़डी संजय के पास संजय अपने साथी को निहारते हुए अच्छा पास यहां पर और ये काउंटर डिटेक पर लेकिन डिफेंडर आकाज सोय जो की एक अच्छे खासे डिफेंडर के रूप में जाने जाते हैं यहां पर बोल को केरी करते हुए पास देना चाहा साथी केले राजू को पास राजू जादब के लिए जादब ने पुना राजू को पास दिया बेकिक राजू ने पुना दिगंबर के लिए पास निकला है क्या आपा यहां पर गोल हो सकती है और ये दूरी से सोट लेना चाहा लेकिन कोई नुकसान नहीं यहां पर पोड़ाडी एपसी के लिए बोल आपस में बांटते हुए लेकिन डिफेंडर आगे हुआ है और एक बार काउंटर एटेक पर है यहां पर पोड़ाडी बोल को लेकर छीना चप्टी करते हुए खत्रा हो सकता है यहां पर सुराज अपसी को अरे यार गोल की पर आगे आये बहुत ही सांदार बचाओ लेकिन यहां पर खत्रा टाला नहीं है यह देखने वाली बात होगी कि कौन सी टीम पहला स्कोर लाती है और डिफेंडर दवर आया लंबा से क्लियर आते हुए क्योंकि थोड़े देर के लिए काफी खत्रा बना हुआ था यहां पर सुराज अपसी के लिए लेकिन डिफेंडर आ गया है लाइनमेन और जो रिफारी होते हैं वो नहीं थे क्योंकि यह अब यहां समेज था इसलिए जो फोल होते थे इस मेज में वो सारे खिलाड़ी है डिसाइड करते थे कि भाई आपने यह गलती की है और यहां पर फोल है तो उसी प्रकार का यह मेज था और यह अकास के दोरा एक गगन चुम्बी सोट लिया गया था अपने साथे खिलाड़ी को अपने भाई सूरज के लिए लेकिन सूरज बोल को लेने में नकाम यांब और एक बार बोल को लेकर आगे बढ़ते हुए और यहां दो दो खिलाड़ी लेकिन अब अकेला चना तो भाड़ नहीं फोड़ सकता है उसी प्रकार वान में अर्मी यह सिर्फ फिल्मों में है फुटबोल के खेल में नहीं अकेला खिलाड़ी कुछ भी नहीं कर सकता है जब तक तागत है आप तक ड्रिब्लिंग करते रही है का ठक जाईएगा तो हार के चुप चाप बैट जाईएगा उसी प्रकार यह फुटबोल एक टीम वार्क है इसमें अपने साभी खिलाड़ीयों को लेकर चलना पड़ता है यह संजय ने एक समाजदारी भारा कदम उठाते हुए बोल फिलाल बेक पास दिया था अपने डिपेंडर के लिए मुखे डिपेंडर के लिए लेकिन मुखे डिपेंडर ने एक दम गलात भरा सोट और बोल हाउट लाइन के पर बोल को लाने जाते हुए अकास और बोल को आगे बढ़ते हुए जादब और सूरज और उनको भी मार्किंग किया जा रहा है पोला डी एपसी के खिलाडियों दोरा थ्रोइंग लिया जा रहा है यहाँ पर जादब के दोरा जादब ने राजु को दिया लेकिन बोल रिसीप क और उनके जो बदन से जो पसीना बह रहा है तैयार सोट अकाज लेने के लिए यहां पर साइद कुछ चैंज किया जा रहा है खिलाडियों का और बोल फिल्हाल अपने जगह पर है और यह अकाज का एक गलत सोट लिया गया था लंबा सोट लेने के लिए तयार थे लेकिन यह बोल रिसीव नहीं कर पाया यहां पर दिगंबर जो की एक बेहतरीन स्ट्राइकर कुछ आई परखंड में काफी बिख्यात हैं चोटा सकद और चोटे कद वालों का हमें साथ गती रहता है इसलिए गती मान खिलाडी है इसलिए उनको जाना पहचाना चेहरा है उजाई परखंड में बोल फिल्लार राजू को पास राजू ड्रिबलिंग करते हो बोल को लेका अरे बापर बाप सांदार अरे यार वाटे ड्रिबलिंग विपच्ची के लाड़ी बिल्कुल अपने आपको संभल नहीं पाए और गिरते पड़ते हुए और बोल को हेड करना चाहाब ही मैंने उने लेकिन एकदम हेड करने में नकाम यह संजय बोल को लंबा किलियर दे बैठे थाकान नजर आ रहा था कि अलवच्छी बाटा पूम जू झाल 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 क्या यहाँ पर सूरज कुछ कमाल दिखाएंगे अपने टीम को बराबरी पर लाएंगे यह तो देखने वाली बात होगी लेकिन बोल फिल्लाल यहाँ पर राजु को पास राजुर अपने साथी के लड़ी को दिया है फिलल सूरज के पास सूरज जो की टीम के कप्तान भी है लेकिन उनका परदर्शन अभी तक दीख नहीं पाया है यह होना भी है क्योंकि यह धोप का मोसम है और काफी ज़्यदा एनर्जी के जुर्रत होती है इस अरे यार सुन्दर सा पास यहां पर मौका हो सकता है लेकिन गो लोार भी मोरी जाओं यह वोल लेकर आगया बढ़ते हुए सूरज जिपसी कि खिलाडि कि वांटूं ये को मार्क करके हैं इस याँ पर बॉल को लेकर आगया बढ़ते हुए एक साथी की खिलाड़ी बढ़ते हुए चब्ड़ते हुए च्छोटे छुटे पास हो नहीं बोल जादब ने राजू के लिए निकाला राजू अपने साथ य कुछ टोंडते हुए जादब की पास बोल जादब क्या करते हैं जादब ने पुन्हा अपने साथ ही के लड़ी यानि कि निए डिफेंडर है बोल को पास दिये हैं लेप्ट डिफेंडरने आभि मैंणू के लिए आभि मैंनून क्या करते हैं देखते हैं और ये वो एक दुसरे को पचारते हुए यहां पर लाज के लिए बोल نिकाला था, सूरज बिल्कुल बोल को रिसीव नहीं कर पाया नहीं था, खतर कि चेस्ट पास काफी अच्छा संजय के दवारा अपने साथे के लाड़ी को अरे हेड के दवारा ये गोल हो सकता था कोई डिफेंडर नहीं कोई नहीं था हुआ पर गोल हो सकता था यहां पर लेकिन फिलहाल बच चुकी है यह अब भेन्यों ने सूरज के लिए बोल देना चाहा है लेकिन सूरज बोल के पल नहीं पहुंच पाया और एक बार खत्रा होते हुए यहां पर पुना फिर से मोका और यार यह तो बिल्कूल गलत सर एकदम अपने फैंस को काफी नराज कर दिये इस सोट से पोड़ाडी के स्ट्राइकर अनिया था दो जिरो की बढ़त हो सकती थी यहां पर पुनाडी एपसी के लिए लेकिन फिलाल कोई खत्रे नहीं और एक जिरो की बढ़त है अभी भी पुनाडी एपसी के लिए चोटे-चोटे पासों स से यहां पर गेम को क्रियाट करने कोचिस कर treadmill रही ही यह पर सूरज जेपसी की टीम बोल की लेकर आगे बढ़ते होई दिघंबर दिघंबर ने साथ्यकिलवडी सूरज के लिए निकाला है सूरज अपने साथ ही खिलाडी को निकाला है पोल पास और यह गोल आ गई है गोल यहाँ पर बराबरी की गोल इसको कि तलास थी यहाँ पर सूरज इपसी की टीम और टीम के जो मेनेजर हैं उनको इस गोल की तलास थी क्योंकि एक जुरस से पिछड़ रहे थे और यहां पर पुराडी एपसी के फिंस काफी नराज अपने खिलाडियों से क्योंकि यह गेम बिल्कुल अंतीम छण की और आगरसर हो चुकी है और अंतीम छणों में यह बराबरी वाला गोल पुराडी एपसी के टीम के साथी खिलाडी और और उनके परसंसक के लिए काफी निराशा